तो चलिए फ्रेंड्स, आज कुछ नया बनाया जाए, जिसे बनाने में भी कम टाइम लगे और सभी को पसंद भी आए। आप इस रेसिपी को सुबह शाम किसी भी वक्त खा सकते हैं और बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। इस रेसिपी को हम बनाएँगे आधा कप सूजी से। उसके लिए आधा कप सूजी लेंगे। मेज़र आप कटोरी से भी कर सकते हैं, जैसा सुविधा लगे उस हिसाब से कर लें। अब जितना सूजी लेंगे उसका आधा लेना है मैदा। यदि आप एक कटोरी सूजी ले रहे हैं तो आधा कटोरी मैदा लेना है। अब इसमें डालेंगे शक्कर। तो शक्कर कितना लेना है? जितना आप सूजी लेंगे उतना ही शक्कर भी लेना है। यदि ये थोड़ा सा कम मीठा खाते हैं तो एक दो चुटकी कम कर लें और ज़्यादा खाते हैं तो एक दो चुटकी बढ़ा लें, लेकिन जितना सूजी रहेगा उतना ही लेना है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। तो हमने यहाँ पे आज शक्कर को पीस के नहीं लिया है, ऐसे ही खड़ा ही ले लिया है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यदि पीसा हुआ वाला है तो पीस के भी ले सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसे हम दूध से घोलेंगे। पानी से नहीं घोलना है, दूध ही लेना है। तो दूध कैसा होना चाहिए? नॉर्मल टेम्परेचर का नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना चाहिए। जैसे आप हाथ डालेंगे ना उंगली, तो हल्का सा गर्म का एहसास हो उतना गर्म लेना है। अब क्या करेंगे, पहले स्टार्टिंग में आधा दूध डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अब डाल के मिक्स करेंगे। सूजी रहने के कारण ये फूल जाएगा तो थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाएगा। तो देखिए थोड़ा सा भी गाढ़ापन लग रहा है इसमें। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और दूध लगेगा। फिर थोड़ा सा दूध डालेंगे, थोड़ा सा छोड़ देंगे, ज़रूरत पड़ेगा उसी हिसाब से फिर डालेंगे। अब इसी तरह से पहले दो मिनट तक मिक्स करेंगे। अब इस सूजी अच्छी तरह से घुल चुका है। घुलने के बाद ये थोड़ा सा पतला लग रहा है, तो अब इसे ढक के आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे में सूजी फूल जाएगा तो थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाएगा। हमने एक कप दूध लिया था, एक कप में थोड़ा सा दूध बचा हुआ है, तो ज़रूरत पड़ेगा तो इसे फिर से डालेंगे। अब आधा घंटा हो गया है, कवर हटा लेते हैं। सूजी अच्छी तरह से फूल चुका है। अब देख सकते हैं थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। गाढ़ा होने के बाद हल्का सा इसमें लचीलापन भी आ गया है। तो इस तरह से फिर लगातार एक से दो मिनट तक मिक्स करेंगे, घोलेंगे। एक से दो मिनट तक घोलने से क्या होता है कि ये रेसिपी एकदम फूला फूला बनेगा, क्योंकि इसमें हमने खाने का सोडा नहीं डाला है ना, इसीलिए। थोड़ा सा ये सूजी गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा जो बचा हुआ दूध है ना उसमें थोड़ा सा डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। डाल के फिर से मिक्स कर लेंगे। यदि आप ज़्यादा दूध डाल देंगे, ज़्यादा पतला हो जाएगा ना, तो बढ़िया नहीं बनेगा ये रेसिपी। अब ये सूजी का घोल बन के रेडी हो गया है। घोल बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और गाढ़ा भी नहीं रखा है हमने, एकदम फ्लुएंटली गिर रहा है घोल। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स डालना पूरी तरह ऑप्शनल है। और साथ में डाल देंगे चुटकी भर सौंफ। सौंफ की जगह आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, जो पसंद है वो डाल दें, या फिर सौंठ पाउडर। अब इन सभी को मिक्स कर लेंगे।
तो चलते हैं फिर, अब ये घोल बन के रेडी हो गया है, अब बना लेते हैं। अब इसे बनाने का तरीका है क्या, तेल को पहले गरम करेंगे, एकदम तेज़ गरम करके गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम में बस चम्मच से एक चम्मच घोल डालेंगे, सेंटर में डालना है। अपने आप ये अपना पोजीशन ले लेगा, शेप ले लेगा। अब इस तरह से हल्का जब सेट हो जाएगा तो बस कलछी से इसके ऊपर तेल डालेंगे। जैसे आप तेल डालेंगे ये पूरी अच्छी तरह से गुब्बारे की तरह फूल जाएगा। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से एकदम गुपचुप की तरह से फूल गया है। तो अब इसे साइड करके एक पीस और डाल देते हैं। जितना आपके कढ़ाई में स्पेस रहेगा ना उसी हिसाब से आप बना लें। फिर से ऊपर सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। जब हल्का सा सेट हो जाएगा तो फिर से इसके ऊपर इस तरह से तेल डालेंगे। जैसे आप तेल डालना स्टार्ट करेंगे ना वैसे ही ये पूरा फूलने स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमने इसमें तो कुछ भी नहीं डाला है खाने का सोडा, उसके बाद भी ये कितनी अच्छी तरह से फूल रहा है। तो बस अब इसे पलट लेते हैं और वो अच्छी तरह से सिक चुका है तो अब इसे निकाल लेते हैं। बाकी का भी सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। अब ये सारा सूजी और मैदे का पुआ बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं एक साइज़ का एकदम सुंदर दिख रहा है, छोटे-छोटे साइज़ का बना है। तो आप इस दिवाली में इस रेसिपी को बना सकते हैं, एकदम सॉफ्ट बनता है। किसी भी तरह से आप हाथ से फोल्ड करेंगे ना तो अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगा। अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो गर्म के कारण ये अच्छी तरह से टूट नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म लग रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं अंदर कितनी अच्छी तरह से जाली बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।